नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित आप सबका स्वागत करता हूँ birds care and info YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि तोते का पंख काटना चाहिए या फिर नहीं, तोते का पंख काटना सही है या फिर गलत, ये मैं इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल होने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहिए। और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर सेट कर ले ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस टाइम क्या हो रहा है कि जिन जिन लोगों ने इस सीजन Baby parrot लिया है, अभी उनके पैरोट धीरे धीरे बड़े हो रहे हैं, उसके बॉडी पर पूरी तरह फेदर्स भी आ चुका है। तो आपके मन में हमेशा ये डर बना रहता है कि कहीं वो उड़कर भाग ना जाए, या गर्मी के टाइम में आप रूम में फ़ैन ऑन करके रखते हैं तो कहीं पैरोट उड़कर फ़ैन में ना चला जाए। और आपका ये डर जायज़ भी है, क्योंकि इस तरह के इंसिडेंट मेरे बहुत सारे व्यूवर्स के साथ हो चुका है। डेट्स भाई कि मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो क्या होता है कि Baby parrot जैसे जैसे बड़े होते हैं तो वो अपने पंखों को फैलाने की कोशिश करता है और कभी कभार वो एक्साइटमेंट में उड़ भी जाता है, जिससे कि वो उड़कर बाहर चले जाते हैं या फिर फैन से कटकर मर जाते हैं। और इस एज में ये वाइल्ड में सर्वाइव भी नहीं कर पाता, या तो ये भूखा प्यासा मर जाएगा या इस पर डॉग्स, कैट्स या चील अटैक कर देगा। तो इन्हीं इंसिडेंट से बचने के लिए अपने तोते के पंख को काटना है। और काटना क्या है, बस हल्का सा ट्रिम करना है जिससे कि वो हाई फ्लाई ना कर सके। कुछ लोग पैरोट को ट्रेन करने के लिए भी उसको विंग्स को ट्रिम करते हैं। तो ये मैंने आपको बताया कि तोते का पंख काटना चाहिए या फिर नहीं। अभी हम बात करते हैं कि तोते का पंख काटना सही है या फिर गलत। तो देखिए, किसी भी बर्ड्स के पंख को काटना आपके हाथ पैर काट देने के बराबर है, क्योंकि बर्ड्स के लिए उसके पंख ही सब कुछ है। तो तोते का पंख काटना किसी भी एंगल से सही तो बिल्कुल भी नहीं है। बट जो लोग अपने बर्ड से प्यार करते हैं, काफ़ी टाइम से आपके पास है और उसकी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, तो आप अपने बर्ड्स के विंग्स को ट्रिम कर सकते हैं। बट वहीं पर कुछ लोग ऐसा काम शौक के पूरा करने के लिए करते हैं, कुछ लोगों को ऐसा करने में मज़ा आता है, तो कुछ लोग वीडियोस में व्यूज़ पाने के लिए तोते का पंख काटते हैं। तो ये चीज़ गलत है। और पंख काटने का भी एक सही तरीका होता है। कुछ लोग पैरट को दबोच कर जड़ से ही उसके पंख को नोच देते हैं, तो ये चीज़ पूरी तरह गलत है। इस तरह पैरट को दर्द भी बहुत ज़्यादा होता है। सो अगर आपको जानना है कि तोते का पंख कैसे काटा जाता है तो आप comment करके बताइए। जितना ज़्यादा लोग comment करेंगे उतने ही चांसेस है कि जल्द से जल्द ये वीडियो मैं अपलोड करूँगा। तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपको बताया कि तोते का पंख काटना चाहिए या फिर नहीं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला हो। तो आज की वीडियो को हम ही बाइंड अप करते हैं।